मैं हूं Dr Sanjeev agrawal. यदि आपको diabetes है तो आज का ये वीडियो आपका जीवन बदल देगा। आज हम ये समझेंगे कि हम किस तरह diabetes को न सिर्फ कंट्रोल कर सकते हैं बल्कि उसे रिवर्स कर सकते हैं, वो भी बिना दवाइयों के। Diabetes के मरीज का अक्सर ये मानना होता है कि उसे मीठी चीज़ों का परहेज करना चाहिए, पर ये आधा सच है। उसे मीठी चीज़ों के साथ में वो सभी फीके स्टार्ची कार्बोहाइड्रेट का भी परहेज करना चाहिए, क्योंकि ये सभी चीज़ें हमारे पेट में जाने के बाद डाइजेस्ट होती हैं, डाइजेशन के बाद शक्कर या ग्लूकोज में परिवर्तित हो जाती हैं और फिर हमारे blood sugar को स्पाइक करती हैं। तो आज से आप ध्यान रखें, आपको न सिर्फ मीठी चीज़ों का परहेज करना है, क्योंकि ये मीठी चीज़ें तो कार्बोहाइड्रेट हैं ही, पर वो फीके स्टार्ची कार्बोहाइड्रेट भी हमारे blood sugar को बढ़ाते हैं, तो साथ में उनका भी परहेज करना चाहिए। वीडियो को आगे देखने से पहले आप इसे जरूर लाइक करें और अपने उन फ्रेंड्स के साथ शेयर करें जिन्हें diabetes है, जिससे वो भी अपनी diabetes को न सिर्फ कंट्रोल कर सकेंगे बल्कि उसे रिवर्स कर सकेंगे। अब हम ये जानेंगे कि वो कौन सी चीजें हैं जिनमें ये फीके स्टार्ची कार्बोहाइड्रेट पाए जाते हैं, जैसे गेहूं, ज्वार, बाजरा, मक्का, किनोआ, रागी, ओटमील्स या मिक्स ग्रेन की बनी हुई एक चपाती के अंदर लगभग चार चम्मच तक शक्कर होता है। उसी तरह किसी भी पके हुए चावल में चार चम्मच तक शक्कर होता है। और जो स्नैक्स के अंदर आप शुगर फ्री बिस्किट्स खाते हैं, उसके चार बिस्किट के अंदर लगभग तीन से चार चम्मच तक शक्कर होता है। तो एक तरफ आप मीठी चीजों का परहेज करते हैं, वहीं दूसरी तरफ इन फीके स्टार्ची कार्बोहाइड्रेट के रूप में ढेर सारा शक्कर या कार्बोहाइड्रेट आप अपने शरीर में डाल लेते हैं और ये आपके blood sugar को स्पाइक करता है। अब ऐसे में आप सोचेंगे कि आखिर फिर खाएं क्या, तो यहां मेरा सजेशन होता है कि आप वेजिटेबल और फ्रूट बेस्ड डाइट लें। जी हां, पिछले सौ साल में जितनी भी रिसर्च फ्रूट्स के ऊपर की गई है उसमें उन्होंने ये पाया कि diabetes के अंदर फ्रूट्स नुकसान नहीं करते। अब यदि आप नॉनवेज लवर हैं तो आप एक सीमित मात्रा के अंदर स्पेसिफिक तरीके से बना करके अंडा, चिकन या फिश ले सकते हैं। यदि आपका पेट रोटी के बगैर नहीं भरता तो अगर आप गेहूं या मिक्स ग्रेन की एक चपाती लेते हैं तो उसमें चार चम्मच तक शक्कर या कार्बोहाइड्रेट है। उसकी जगह यदि आप लॉन्ग लीव के आटे से बनी हुई एक चपाती लेते हैं तो उसमें मात्र एक चम्मच से भी कम शक्कर होता है, जो आपके blood sugar को स्पाइक नहीं करता। इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट कम है।
जिससे आपको blood sugar को कंट्रोल रखने में मदद मिलती है। इसके साथ आप glucofree ले सकते हैं। glucofree आपके blood sugar को ठीक से रेगुलेट करने में मदद करता है, आपके इंसुलिन सेंसिटिविटी को रीगेन करने में हेल्प करता है और पेनक्रियास के बीटा सेल्स को स्ट्रॉन्ग करता है, जिससे आप अपनी diabetes को न सिर्फ कंट्रोल कर सकते हैं बल्कि रिवर्स कर सकते हैं। यदि आपको diabetes control या रिवर्सल को लेकर के किसी मदद की आवश्यकता है तो आप नीचे दिए हुए बटन के ऊपर प्रेस करें या फिर फ़ोन करके मेरी या मेरे असिस्टेंट की मदद ले सकते हैं। Thank you.